Hey guys, welcome to e-commerce talk YouTube channel. Guys, आज का जो वीडियो है वो Flipkart से रिलेटेड है। अगर आप Flipkart पे सेल कर रहे हो, बहुत टाइम से सेल कर रहे हो, आपको अभी तक ग्रोथ देखने को नहीं मिली है अपने सेलर अकाउंट पे, तो आज का ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। गाइज, आज मैं आपके साथ एक ऐसी strategy शेयर करूंगा जो मैं काफ़ी सेलर्स के साथ कुछ दिनों से ट्राई कर रहा हूं और बहुत से सेलर को रिजल्ट भी मिल रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम उसी strategy के बात, बारे में बात करेंगे कि अगर आप Flipkart पे बहुत टाइम से सेल कर रहे हो और आपके जो Flipkart का सेलर अकाउंट है उसमें आपको ग्रोथ देखने को नहीं मिला है, तो ये strategy आपके लिए कैसे वर्क करेगा और आप कैसे इससे बेनिफिट ले सकते हो। सो गाइज, बात करें Flipkart की तो आपको पता होगा Flipkart में अगर आप सेल कर रहे हो तो आप हर Flipkart seller के अकाउंट का एक लेवल होता है। स्टार्टिंग में आपका लेवल ब्रॉन्ज होता है और जैसे जैसे आपके ऑर्डर इंक्रीज होते हैं आपके जो लेवल है वो हर थ्री मंथ में जो है वो चेंज होते रहते हैं। तो यहाँ पर इसी strategy को लेकर के आप अपने Flipkart पैनल को ग्रो कर सकते हो, Flipkart अकाउंट को ग्रो कर सकते हो। कैसे कर सकते हैं बात करते हैं। तो देखिए, स्टार्टिंग में अगर आप आ रहे हो तो आपको चाहिए ऑर्डर्स। अगर आप बहुत टाइम से आपका सेलर अकाउंट पे ग्रोथ देखने को नहीं मिल रहा है, आपने बहुत से कैटेगरी ट्राई कर ली बट आपको देखने को ग्रोथ देखने को नहीं मिल रहा है कि आपके ऑर्डर इंक्रीज हो रहे हैं, तो इस strategy को आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, Flipkart में अगर आपका लेवल इंक्रीज होगा तो आपके जो प्रोडक्ट्स है उसके व्यू भी इंक्रीज होंगे, उसकी उसकी विजिबिलिटी ज़्यादा आएगी, तो आपको ऑर्डर्स ज़्यादा होंगे। तो स्टार्टिंग में आपको ये करना है कि आपको अपने प्रोडक्ट्स की विजिबिलिटी बढ़ानी है, अपने अकाउंट्स का लेवल जो है वो बढ़ाना है। सिल्वर से ब्रॉन्ज, आपका जो ब्रॉन्ज है ब्रॉन्ज को सिल्वर में लेके जाना है, इस तरह आपको जो लेवल है वो बढ़ाना है। तो इसके लिए अभी हम क्या strategy एक यूज कर रहे हैं जो आप भी यूज कर सकते हो, क्योंकि बहुत से सेलर जो आते हैं सेलिंग करने के लिए वो ऑर्डिनरी प्रोडक्ट्स मार्केट से लेके आते हैं, फिर उसको लिस्ट करते हैं और फिर वहां से उस प्रोडक्ट्स के ऊपर ऑर्डर्स लाने की कोशिश करते हैं। अगर आप ये strategy यूज कर रहे हो, आप मार्केट से प्रोडक्ट्स ला रहे हो, Flipkart पे लिस्ट कर रहे हो, या आप अपना मैन्युफैक्चरिंग भी हो और आप प्रोडक्ट्स उन मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट को Flipkart पे लिस्ट कर रहे हो और आपको ऑर्डर नहीं आ रहे हैं, तो यहाँ पे आप ये strategy यूज कर सकते हो। हम क्या strategy अभी एक यूज कर रहे हैं जो बहुत से सेलर को जो उनको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, हम क्या कर रहे हैं, ब्रांडेड प्रोडक्ट्स लेके आ रहे हैं और ब्रांडेड प्रोडक्ट्स को सेलर के अकाउंट से लिस्ट कर रहे हैं। अब अकाउंट से लिस्ट करने के बाद, क्योंकि ब्रांडेड प्रोडक्ट कस्टमर ज़्यादा परचेज करते हैं, तो उनका जो और ये जो प्रोडक्ट्स हम ब्रांडेड लिस्ट करते हैं वो बिल्कुल ही कॉम्पिटिटिव प्राइस पे लिस्ट करते हैं, जिससे क्या होता है सेलर के जो ऑर्डर्स होते हैं वो इंक्रीज हो जाते हैं। अब जब सेलर के ऑर्डर इंक्रीज होते हैं तो उनका अकाउंट का लेवल भी बढ़ता है। तो जिस हिसाब से ब्रांडेड प्रोडक्ट क्या, क्या होता है, सिर्फ हम इसलिए रखते हैं कि अकाउंट का लेवल जो है वो इंक्रीज हो। एक बार जब अकाउंट का लेवल इंक्रीज होना शुरू हो जाता है जो, तो उनके जो ऑर्डिनरी प्रोडक्ट्स होते हैं जो अपने वो प्राइवेट लेवल से सेल कर रहे होते हैं या फिर ओपन ब्रांड नेम से सेल कर रहे होते हैं, उनके भी व्यूज जो देखता देखने को मिलता है कि धीरे धीरे इंक्रीज होते हैं, क्योंकि अकाउंट का जब लेवल इंक्रीज हो रहा है तो Flipkart उनके सारे लिस्टिंग को जो है विजिबिलिटी जो है वो थोड़ा इंक्रीज कर देता है। तो इससे क्या होता है, उनके ऑर्डर्स, उनके भी ऑर्डर्स धीरे धीरे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पर गाइस आप एक strategy यूज कर सकते हो, आप ब्रांडेड प्रोडक्ट्स ला सकते हो और ब्रांडेड प्रोडक्ट बेचने के भी कुछ रूल होते हैं, तो वो मैं आगे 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 आपको बताऊंगा, वेट कीजिए। तो यहाँ पर आप ब्रांडेड प्रोडक्ट्स लाकर लिस्ट कर सकते हैं। एक ब्रांडेड प्रोडक्ट को आप कंपेटिटिव प्राइस पे रखिए, जो अदर सेलर जिस प्राइस पे सेल कर रहे हैं उस प्राइस पे सेल करें, और उससे क्या होगा कि आपके प्रोडक्ट्स जो है वो ब्रांडेड सेल होना शुरू हो जाएंगे और आपके अकाउंट की जो विजिबिलिटी है वो बढ़ने शुरू हो जाएगी। उससे ये होगा कि आपके जो ऑर्डिनरी प्रोडक्ट्स है जो आप प्राइवेट लेवल से सेल कर रहे हैं, अपने प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, उसकी भी विजिबिलिटी आप देखेंगे कि थोड़ी थोड़ी बढ़ रही है। आप अपने सर्च पैनल से देख सकते हैं, Flipkart के पैनल से, कि आपकी विजिबिलिटी जो है ऑर्डिनरी प्रोडक्ट्स उसकी भी बढ़ रही है। तो अब ब्रांडेड प्रोडक्ट अगर आपको लाना है तो एक बात का बिल्कुल ही ध्यान रखिएगा कि Flipkart में आपको अप्रूवल लेना पड़ता है। अगर आप किसी भी ब्रांड के प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं, कोशिश कीजिए एक अच्छे ब्रांड का प्रोडक्ट लेके आएं, ताकि आपको, आपका एम यही है कि आपको अपने अकाउंट का लेवल बढ़ाना है। हो सकता है उसमें आप अच्छे मार्जिन भी अर्न कर लेंगे अगर आप अच्छे जगह से सोर्स कर लेते हैं तो। तो देखिए, अगर आप ब्रांडेड प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो आपको चाहिए होगा ऑथराइजेशन लेटर। जिस भी ब्रांड का प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं उसका ऑथराइजेशन लेटर आपको अगर मिल जाता है तो सबसे बढ़िया, आपको Flipkart तुरंत अप्रूवल दे देगा। अगर आपके पास ऑथराइजेशन लेटर नहीं है तो फिर आप उस जो भी ब्रांड के प्रोडक्ट्स को परचेज कर रहे हैं वो परचेज कीजिएगा किसी भी ब्रांड के, किसी भी ब्रांड के ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर से। आपको पता ही है कि हर ब्रांड का हर सिटी में एक ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर होता है, तो उसी ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर से बाय कीजिएगा और जीएसटी इनवॉइस में बाय कीजिएगा। जीएसटी इनवॉइस में बाय करते समय आपका जिस भी नाम से Flipkart में आपका जीएसटी नंबर से आपने रजिस्ट्रेशन किया वो जीएसटी नंबर मेंशन होना चाहिए, आपका नेम मेंशन होना चाहिए, फॉर्म का नेम देख सकते हैं, जीएसटी नेम मेंशन होना चाहिए, और जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर से आपने बाय किया है वो ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर होना चाहिए, इसका ध्यान आप बिल्कुल ही रखिएगा, और उसका स्टैंप और पेपर यहाँ पर दोनों होना चाहिए। तो इस ये strategy हम लोग बहुत से सेलर के यूज़ कर रहे हैं, बहुत से सेलर पे वर्क कर रहा है, लेकिन बहुत से सेलर पे नहीं भी कर रहा है, तो ऐसा नहीं है कि कर ही जाएगा, लेकिन आप ये ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको ब्रांडेड प्रोडक्ट अवेलेबल है आसपास में तो आप ये कर सकते हैं। अब इन दोनों इन दो, इन दोनों लेटर, ये जो ऑथराइजेशन लेटर का जो फॉर्मेट देख रहे हैं, मैंने बेसिकली फॉर्मेट लगाया है, तो इस ये जो फॉर्मेट है ऑथराइजेशन लेटर का और ये जो बिल का ऑथराइजेशन लेटर का जो फॉर्मेट है, ये दोनों मैंने आपको दिया हुआ है। कहाँ से डाउनलोड कर ले कर सकते हैं आप, मैं आपको वो अब दिखा देता हूँ। अगर आपको इस फॉर्मेट को डाउनलोड करना है तो सिंपली आप मेरे वेबसाइट पे चले जाइएगा, इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और इस आर्टिकल के नीचे जैसे आप देख सकते हैं Flipkart ब्रांड अप्रूवल फॉर्मेट, तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर डाउनलोड का लिंक है, download brand approval letter format, click here पे क्लिक करने पर आप डाउनलोड कर सकेंगे। और डाउनलोड परचेज इनवॉइस फॉर्मेट दोनों का लिंक मैंने यहाँ पर दे दिया है, क्लिक here पे करके आप यहाँ पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इस आर्टिकल का मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो गाइज इस प्रोसेस को आप फॉलो करके यहाँ पर आप जो है ब्रांड का प्रोडक्ट ला करके अपने जो अकाउंट की विजिबिलिटी है वो थोड़ी बढ़ा सकते हैं। लेकिन हाँ, एक बात का बिल्कुल ही ध्यान रखिएगा, ये मैं आपको फिर से बोल दूं कि जो भी प्रोडक्ट आप बाय करें उसका पहले आपके पास ऑथराइजेशन लेटर आपके पास मिल जाए तो सही है, या फिर आप ऐसे डिस्ट्रीब्यूटर से बाय करें जो ब्रांड का ऑथराइज डिस्ट्रीब्यूटर हो, तो आपका काम बन जाएगा और आपके अकाउंट की विजिबिलिटी हो सकता है बढ़ जाए। तो गाइज आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर आज का वीडियो को पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल पर नए हैं तो कभी चैनल को सब्सक्राइब। इस चैनल पर मैं आपके लिए ऑनलाइन सेलिंग से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you for watching this video.